तो सैमसंग ने one U I six point zero का अपडेट अपने काफ़ी सारे डिवाइसेस में रोल आउट कर दिया है और इस अपडेट के साथ हमें काफ़ी सारे फीचर्स देखने को मिले हैं। स्पेशली कैमरा में भी काफ़ी सारे फीचर्स ऐड किए गए हैं। तो आज के इस वीडियो के अंदर डिटेल में बात करेंगे कि कैमरा में क्या-क्या फीचर्स ऐड किए गए हैं। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले चलते हैं कैमरा ऐप में। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है टॉप में 12 मेगापिक्सल और 50 मेगापिक्सल। तो जो कैमरा का रेजोल्यूशन है उसको आप इजीली एक क्लिक में यहाँ से चेंज कर सकते हैं। वीडियो में अगर आप जाते हैं और यहाँ पर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप साइज को सिलेक्ट कर सकते हैं, eight K, four K, full H D, H D. यहाँ पर आप एफ पी एस को भी सिलेक्ट कर सकते हैं, thirty F P S, sixty F P S आप अपने अकॉर्डिंग सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये फीचर आपको कैमरा सेटिंग में देखने को मिलता था, लेकिन अब जो है वो one U I six point zero update के बाद ऊपर में ही ऐड कर दिया गया है। इसके अलावा ओवरऑल जो लुक है उसको रीडिज़ाइन कर दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक नया फ्रेश लुक हमें देखने को मिल जाता है। इसके अलावा कैमरा सेटिंग्स पे भी हमें काफ़ी सारे फीचर हैं। सबसे पहला है स्कैन डॉक्यूमेंट एंड टेक्स्ट। तो अब आप कोई भी डॉक्यूमेंट और टेक्स्ट स्कैन करते हैं तो इजीली स्कैन हो जाएगा। इसके अलावा ऑटो स्कैन का एक फीचर है। तो यहाँ पर कोई भी आप डॉक्यूमेंट अगर फ़ोटो कैप्चर कीजिएगा वो ऑटोमेटिक रिकॉग्नाइज कर लेगा। ये नया फीचर ऐड किया गया है। इसके बाद है यहाँ पर अगला एडवांस्ड इंटेलिजेंस ऑप्शंस। यहाँ पर तीन ऑप्शंस हैं, मैक्सिमम, मिनिमम और मीडियम। तो सबसे पहले बात करते हैं मैक्सिमम की। तो यहाँ पर अगर आप फ़ोटोज़ को क्लिक करते हैं तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये क्लिक हो रहा है। तो यहाँ पर हल्का सा प्रोसेसिंग लेता है जिससे ओवरऑल पिक्चर क्वालिटी यहाँ पर इम्प्रूव्ड आती है। लेकिन आप मिनिमम कर दीजिएगा तो प्रोसेसिंग तो फास्ट होगा, लेकिन जो पिक्चर्स में डिटेल है वो कम रहेगा दोस्तों। तो आप इस फीचर को भी यूज कर सकते हैं। ये भी एक नया फीचर ऐड किया गया है। इसके अलावा वाटर मार्क में भी काफ़ी सारे इम्प्रूवमेंट्स किए गए हैं। आप वाटर मार्क को और भी बेटर तरीके से कस्टमाइज कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहला है अलाइनमेंट का। तो यहाँ पर अलग-अलग अलाइनमेंट आप यहाँ से एडिट कर सकते हैं कुछ इस तरह से। यहाँ पर टॉप हो गया, डाउन हो गया। यहाँ पर आप डेट को कस्टमाइज कर सकते हैं अलग-अलग फॉर्मेट में। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से टाइम को अलग-अलग फॉर्मेट में यहाँ पर कस्टमाइज कर सकते हैं। तो ये नया फीचर ऐड किया गया है वाटर मार्क में दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पर और भी काफ़ी सारे फीचर्स ऐड किए गए हैं, जैसे कि अगला फीचर है swipe up down to switch cameras.
तो यहाँ पर अगर आप कैमरा का उपयोग करते हैं और अगर आप स्विच करते हैं तो कुछ इस तरह से आप स्विच कर सकते हैं फ्रंट और रेयर कैमरा में। लेकिन अब आप इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पर अगर मैं इसको ऑफ कर देता हूँ तो यहाँ पर मैं इस इस तरह से स्वाइप नहीं कर सकता और स्विच नहीं कर सकता। तो ये काफ़ी यूज़फुल फीचर है। तो अगर आप चाहते हैं कि ये आप यूज नहीं करें तो आप इसको ऑफ भी कर सकते हैं। इसके अलावा कैमरा असिस्टेंट का भी एक फ़ीचर देखने को मिल जाता है। ये बाय डिफ़ॉल्ट आपको शो नहीं करेगा, इसके लिए आपको एक प्रोसेस करना होगा। तो आप जो है इस फीचर को यूज कर सकते हैं। इसके बारे में डेडिकेटेड वीडियो बहुत ही जल्द आएगी। इसके अलावा अगर आप जाते हैं विजिट में तो कैमरा में अगर आप जाते हैं तो कैमरा विजिट ऐड कर दिया गया। तो कुछ इस तरह से आपको ऐड करना है। यहाँ से आप टाइटल को एडिट कर सकते हैं। स्टार्टिंग मोड, तो यहाँ पर रेयर कैमरा, फ्रंट कैमरा आप सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप मोड सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे वीडियो मैंने सिलेक्ट कर लिया है। कहाँ इस फ़ोटो वीडियो को सेव करना है उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद विजिट बैकग्राउंड, यहाँ पर जो रिसेंट इमेज है कैमरा एल्बम में आप उसको यूज कर सकते हैं, या फिर आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी इमेज सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद सेव पे क्लिक करना है। यहाँ पर आप इस विजिट पे अगर क्लिक कीजिएगा तो जिस मोड को आपने सिलेक्ट किया, जैसे मैंने वीडियो मोड को सिलेक्ट किया है तो यहाँ पर वीडियो मोड में ये विजिट ओपन होगा। और यहाँ पर एक ऑप्शन भी आएगा कैमरा विजिट का, यहाँ पर देख सकते हैं नीचे शो कर रहा है। तो ये काफ़ी यूज़फुल विजिट है। तो आप अलग-अलग विजिट्स क्रिएट कर सकते हैं इस नए विजिट की मदद से। इसके अलावा और भी काफ़ी सारे फीचर्स ऐड किए गए हैं कैमरा असिस्टेंट में, जो कि नेक्स्ट वीडियो इसी के ऊपर आएगी कि कैसे आप कैमरा असिस्टेंट एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।